दोस्तों ये जो गाड़ी है टोयोटा का इनोवा क्रिस्टा है, जो कि ऑटोमेटिक है। दोस्तों बहुत लोगों ने पूछा था सर ऑटोमेटिक गाड़ी कैसे चलाया जाता है, तो आज मैं आपको ऑटोमेटिक गाड़ी के बारे में बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों ये जो अंदर के फीचर्स होते हैं सारी गाड़ियों के सेम होते हैं, चाहे ऑटोमेटिक गाड़ी हो या मैनुअल गाड़ी हो। दोस्तों फ़र्क सिर्फ इतना होता है गियर का, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को ध्यान से पूरा कंप्लीट देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि ऑटोमेटिक गाड़ी कैसे चलाया जाता है। तो देखिए दोस्तों ये है इसका चाबी की है, आप इसे कहीं भी रख सकते हैं, अपने जेब के अंदर भी रख सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होती है। अब चलिए गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और आपको गियर के बारे में बताते हैं। दोस्तों ये है एक्सीलेटर, जो कि हर एक गाड़ी में होता है, और ये है ब्रेक, ये भी हर एक गाड़ी में होता है। सिर्फ दोस्तों क्लच नहीं होता है ऑटोमेटिक गाड़ी में, क्लच मैनुअल गाड़ी में होता है। तो दोस्तों इस गाड़ी में क्लच नहीं है तो आपको लेफ़्ट साइड का पैर कहीं भी रख लेना है। यहाँ पे आप रख सकते हैं या यहाँ रख सकते हैं, कहीं भी आप रख सकते हैं। ब्रेक और एक्सीलेटर है, इसको आपको एक ही पैर से, मतलब राइट साइड के पैर से ही कंट्रोल करना होता है, कुछ इस प्रकार से। अगर आपको गाड़ी भगाना है तो एक्सीलेटर देना है दोस्तों, अगर आपको गाड़ी को कंट्रोल करना है, रोकना है तो ब्रेक दबाना है। अब बात करते हैं गाड़ी को स्टार्ट कैसे करना है। देखिए दोस्तों ये जो ऑटोमेटिक गाड़ी होती है, अगर आपको स्टार्ट करना है तो ब्रेक दबाना अनिवार्य होता है। अगर आप इस गाड़ी का ब्रेक नहीं दबाते हैं तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों मैं ब्रेक पर से पैर हटा लेता हूँ और गाड़ी का ये जो इंजन लिखा है यहाँ पे, इंजन स्टार्ट स्टॉप, इस बटन को प्रेस करता हूँ। देखिए दोस्तों गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है क्योंकि मैं ब्रेक पर पैर नहीं रखा हूँ। गाड़ी की सारी लाइटें चालू हो गई दोस्तों, लेकिन अभी तक गाड़ी स्टार्ट नहीं हुआ है। अगर मैं ब्रेक पर पैर रख लेता हूँ, उसके बाद इस बटन को प्रेस करता हूँ इंजन स्टार्ट को, तो देखिए तुरंत गाड़ी स्टार्ट हो गई। अब दोस्तों गाड़ी के गियर के बारे में जानते हैं। अगर आपको गाड़ी बंद करना है तो भी आपको इसी बटन को प्रेस कर देना है, गाड़ी बंद हो जाएगी। देखिए आपको सारे फीचर्स सेम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। अगर आप मैनुअल कार चलाते हैं, मैनुअल गाड़ी चलाते हैं दोस्तों, और ऑटोमेटिक गाड़ी चलाने जा रहे हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सारे फीचर्स सेम है। थोड़े बहुत इधर उधर होते हैं जो कि आपको समझ में आ जाएगा। देखिए दोस्तों ये जो गियर है और हैंड ब्रेक, अगर आपको गाड़ी चलाना है तो आपको हैंड ब्रेक रिलीज कर देना है, अनलॉक कर देना है। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, इसके लिए मैं इसको एक बार लॉक कर देता हूँ। ये देखिए अभी मेरा गियर का जो लीवर है दोस्तों ये पी पर है, मतलब पार्किंग में खड़ी है। ये है दोस्तों आर, मतलब गाड़ी को आप पीछे चला सकते हैं, रिवर्स गियर। ये है दोस्तों न्यूट्रल, एन लिखा हुआ है।
आपको दिखाई दे रहा होगा न्यूट्रल है दोस्तों, और ये है डी मतलब ड्राइविंग। अगर आपको मैनुअल गाड़ी की तरह इसको चलाना है तो आपको एस पे डाल देना है, मैनुअल गाड़ी की तरह चलेगा। भले ही दोस्तों इस गाड़ी में क्लच नहीं है, लेकिन ये मैनुअल गाड़ी की तरह गियर चेंज होने लगता है। मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। अगर आपको गाड़ी कहीं पार्क करना है दोस्तों तो आपको पार्किंग में ही करना है। अगर आपकी गाड़ी का गियर कहीं और जगह पे है तो आप जब गाड़ी के बाहर जाएंगे, चाबी से गाड़ी को लॉक करेंगे तो लॉक नहीं होगा दोस्तों और आप परेशान हो जाएंगे। तो आपको गाड़ी पार्किंग करके लॉक करके जाना है कहीं तो पी में डाल देना चाहिए। और दोस्तों पी में डालने से एक और बेनिफिट होता है कि आपकी गाड़ी अगर ढलान पे है और आप अपने गाड़ी का हैंड ब्रेक लगाना भूल गए हैं तो भी आपकी गाड़ी ढलान पे आगे पीछे नहीं होगी, जहाँ का तहाँ खड़ी रहेगी। अब दोस्तों बात करते हैं, अगर आपको गाड़ी रिवर्स लेना है तो देखिए आर पे लगा देना है। अब आपकी गाड़ी बैक में चलेगी रिवर्स में। देखिए रिवर्स कैमरा भी यहाँ पे चालू हो चुका है। रिवर्स के बाद आता है दोस्तों न्यूट्रल। न्यूट्रल में अगर आप कहीं समझो गाड़ी को खड़ी कर रहे हैं और गाड़ी के अंदर बैठे हैं, गाड़ी स्टार्ट है दोस्तों, तो आप न्यूट्रल पे कर सकते हैं और हैंड ब्रेक लगा सकते हैं। अगर आपने हैंड ब्रेक नहीं लगाया और आपकी गाड़ी ढलान पे है और आपने दोस्तों ब्रेक पर से पैर हटा लिया तो आपकी गाड़ी ढलान पे आगे पीछे जाएगी। इसके लिए न्यूट्रल पे अगर आपकी गाड़ी है तो ब्रेक दबा के रखना है या तो आपको हैंड ब्रेक लगा देना है। पी पे रहेगी तो कोई दिक्कत नहीं होता है, चाहे आप ब्रेक दबाएँ या हैंड ब्रेक ना लगाएँ, कोई दिक्कत नहीं होती है, गाड़ी आपके आगे पीछे नहीं होती है। अब बात करते हैं डी। ये है डी। दोस्तों देखिए और गाड़ियों में गियर को चेंज करने के लिए, बदलने के लिए यहाँ पे नीचे लीवर दिया जाता है, या तो यहाँ साइड में कहीं बटन रहता है, लीवर रहता है, तो उसको प्रेस करके आगे पीछे करना होता है। लेकिन देखिए इसमें कोई ऐसा लीवर या मतलब प्रेस करने का बटन नहीं है, सिर्फ लीवर ही है, गियर मतलब गियर ही है, आपको इसी से कंट्रोल करना है। अब देखिए दोस्तों डी पे आ गई गाड़ी। अब आप डी पे डालने के बाद कुछ आपको नहीं करना है, सिर्फ आपको गाड़ी चलाना है। गाड़ी चलाना है मतलब कि ब्रेक पर से पैर हटा लेना है और आपको एक्सीलेटर देना है। जितना आप एक्सीलेटर देंगे, रेस देंगे, उतनी स्पीड में आपकी गाड़ी चलेगी और आपको कंट्रोल करना है तो ब्रेक पे पैर रखना है और आपको आराम से गाड़ी कंट्रोल करना है और रोकना है। अब बात करते हैं ये जो एस लिखा गया है, डी के साइड में माइनस एस लिखा है देखिए, तो आपको अगर एस पे गाड़ी चलाना है दोस्तों, ये एस गियर लगाया जाता है घाटी के ऊपर, जहाँ की इंजन ब्रेकिंग उपयोग किया जाता है गाड़ी चलाते समय। जैसे कि आपकी गाड़ी दोस्तों ढलान पे जा रही है और आप ऑटोमेटिक गाड़ी में चला रहे हैं, गियर में डाल के, आपसे कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, क्योंकि दोस्तों अगर डी पे है, ऑटोमेटिक में है दोस्तों, ढलान पे आपकी गाड़ी उतर रही है तो अपने हिसाब से स्पीड लेती रहती है और आपसे कंट्रोल नहीं होती है और दोस्तों आपकी गाड़ी का रफ्तार बढ़ता ही जाता है। तो इसके लिए अगर आप समझो कि ढलान पर से गाड़ी उतार रहे हैं, घाटी है मतलब अप डाउन हिल रोड है दोस्तों, तो डाउन हिल रोड पर अगर आपको गाड़ी चलाना है तो अगर इस तरह से आपको एस पे कर देना है। जब आप एस पे कर देते हैं तो इंजन ब्रेकिंग काम करने लगता है मैनुअल कार की जैसा। और दोस्तों अगर आपको गियर चेंज करना है तो देखिए यहाँ पे आपको माइनस और प्लस दिख रहा है। जब आप इस लीवर को इस तरह से प्रेस करते हैं तो गियर डाउन होता है और आप इस तरह से प्रेस करते हैं तो गियर हाई होता है। लेकिन रनिंग गाड़ी में दोस्तों अगर आप डाउन नहीं करते हैं, जैसे ही आपकी गाड़ी की रफ्तार कम होती है ये ऑटोमेटिक गियर डाउन हो जाता है। बस आपको बढ़ाने के लिए, मतलब गियर हाई करने के लिए इस तरह से प्रेस करना होता है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे ये दर्शाता भी है। जैसे कि देखिए अभी मैं प्रेस किया प्लस पे तो ये एस और सिक्स लिखा हुआ है दोस्तों। जैसे मैं इसको माइनस की तरफ प्रेस करूँगा, देखिए ये फाइव हो गया, फोर हो गया, थ्री हो गया, टू हो गया, वन हो गया। अगर इसको प्लस करते हैं तो देखिए प्लस की तरफ बढ़ता जा रहा है दोस्तों इस तरह से। तो ये दोस्तों डाउन हिल रोड पर अगर आपको गाड़ी चलाना है तो डाउन हिल रोड पर बहुत ही उपयोगी होता है इंजन ब्रेकिंग लागू करने के लिए। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों। आप कमेंट में बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे दोस्तों पहली बार आए हुए हैं तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और ऐसे ही जानकारी के साथ। कमेंट कीजिए, सवाल का जवाब पाइए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।